जय श्रीमन्नारायण। मित्रों मित्रों आज हम बात करेंगे महर्षि पाराशर द्वारा रचित बृहत्पराशर होरा शास्त्रम् के अध्याय सत्तावनवें की। इस सत्तावनवें अध्याय में कुल तिरासी श्लोक है और राहु की महादशा में बाकी सारे ग्रहों की अंतर्दशा का वर्णन है, जिसमें से आज के पहले हमने एक से लेकर बीस श्लोकों तक का वर्णन कर दिया है। और इन बीस श्लोकों में राहु की महादशा में राहु की अंतर्दशा एवं गुरु की अंतर्दशा का विस्तृत वर्णन महर्षि पराशर ने किया है, जिसका व्याख्यान हमने कर दिया है। तो आज हम बात करेंगे श्लोक नंबर 21 से लेकर के 29 तक नव श्लोकों की चर्चा हम करेंगे, जिसमें राहु की महादशा में शनि की अंतर्दशा का वर्णन है। तो आज के पहले वाले वीडियोज को अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे YouTube.com/balajijyotishkendra इस चैनल पर जाएं, वहां पर शुद्ध वैदिक ज्योतिष का ज्ञान उपलब्ध है। आप उसे सुने, देखें, समझें। कुछ समझ में ना आए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं, हम उसको पुनः आपको समझाने का प्रयत्न करेंगे। तो आज का प्रकरण हम आरंभ करते हैं। चलिए हम देखते हैं कि महर्षि पाराशर कहते क्या है। ठीक है, इक्कीसवें श्लोक में महर्षि पाराशर कहते हैं कि राहुरंतर्गते मंदे लग्नात् केंद्र त्रिकोणगे स्वच्चे मूल त्रिकोणे वा दुश्चक्ये लाभ राशिगे तद्भुक्तौ नृपतेः सेवा राजप्रीतिकरी शुभा विवाहोत्सव कार्याणि कृत्वा पुण्यानि भूरिशः। महर्षि पाराशर कहते हैं कि राहु की महादशा में यदि शनि की अंतर्दशा आपके ऊपर चल रही हो, शनि लग्न से किसी केंद्र त्रिकोण स्वराशि में उच्च का होकर के अथवा मूल त्रिकोण राशि में नवें ग्यारहवें भाव में कहीं बैठा हो, तो यह शनि जातक को राज सेवा, राजकार्य, राजा का प्रिय कार्य तक करने का अवसर प्रदान करता है। अर्थात सीधी भाषा में कहें तो ऐसा शनि सरकारी जॉब आपको देता है। और जितना अच्छा स्थिति में शनि होगा, बलाबल डिग्री वाइज उसको देख लीजिए आप, तो ये राजा के अत्यंत करीब, मंत्रियों के अत्यंत करीब जाने का, उनके प्रसन्नता के कार्य को करने का सामर्थ्य प्रदान करता है। ठीक है, इतना ही नहीं, विवाहोत्सव कार्याणि, विवाह आदि जैसे उत्सव घर में पुण्य कार्य आदि करने के शुभ अवसर प्रदान करता है। तेईसवें श्लोक में महर्षि पाराशर कहते हैं कि आराम करणे युक्तो तड़ागम कारयिष्यते शूद्र प्रभु वसाद इष्ट लाभो गोधन संग्रह। कहते हैं कि बागीचा वगैरह का निर्माण करवाना, तड़ाग तालाब आदि का निर्माण करवाना, शूद्र राजा के सहयोग से अथवा शूद्र कोई व्यक्ति सामर्थ्यवान हो, ऐसे किसी सामर्थ्यवान शूद्र व्यक्ति के सहयोग से ऐसा जातक इष्ट सिद्धि प्राप्त कर सकता है, कर लेता है, गोधन आदि का भी संग्रह कर लेता है। प्रयाणम पश्चिमे भागे प्रभु मूलाधनक्षय देहालस्यम फलाल्पत्वम स्वदेशे पुनरेष्यति। कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति अगर इस समय में पश्चिम दिशा की यात्रा करे तो राजा के कारण इसको धन हानि होना संभव है। देह में आलस्य का हो जाना, शुरुआती समय में कम शुभ फल की प्राप्ति एवं उसके बाद स्वदेश प्रदेश से अगर वापस जैसे पश्चिम दिशा की यात्रा करता है, अगर उधर से लौट करके अपने देश को आए तो इसको वापसी के बाद सुख प्राप्त होता है। ठीक है, 25वें और 26वें श्लोक में महर्षि पाराशर कहते हैं कि नीचारी क्षेत्रगे मंदे रंध्रे वा व्ययगे पिवा नीचारी राजभीतिश्च दारपुत्रादि पीड़नम आत्मबंधु मनस्तापम दायाद जन विग्रहम व्यवहारे च कलहम अकस्मात् भूषणम लभेत। कहते हैं कि शनि यदि नीच का हो, शत्रु के घर में बैठा हो, आठवें बारहवें घर में बैठा हो, तो नीच व्यक्तियों से डर। नीच का मतलब देखो, हमारे शास्त्रों में कहीं भी किसी जाति विशेष के लिए नीच जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं किया गया है। आप पाश्चात्य आक्रमणकारियों अथवा मुगल आक्रांताओं के द्वारा रचित शब्दों के जालों में न उलझें। नीच कोई भी हो सकता है जिसकी प्रवृत्ति आचारहीनम न पुनन्ति वेदाः, है ना। चाहे कितने भी वेद पढ़ लो, अगर आपके आचरण सही नहीं है तो आप पवित्र नहीं हैं, है ना। आचार परमो धर्मः, तो सबसे बड़ा धर्म आचरण में उतार लेना ही है। आपने कलेक्टरिएट की डिग्री तो प्राप्त कर ली पर कलेक्टर बने नहीं, नहीं बने तो उस डिग्री का क्या करोगे? तो वैसे ही है कि अगर आपने वेद पढ़ लिया, वेद तो आपको नम्र बनना सिखाते हैं और आपके अंदर उदंडता भरी पड़ी है, तो आपके वेद ज्ञान का क्या करें हम? इसलिए नीच का मतलब कोई उदंड, कोई बिल्कुल बुरा स्वभाव वाला व्यक्ति, उसके लिए इस शब्द का प्रयोग हर जगह हमारे शास्त्रों में मिलता है। ठीक है, तो कहते हैं कि नीच लोगों से भय, डर, राजाओं से भय, शत्रुओं से भय, स्त्री पुत्र आदि को पीड़ा, अपने बंधुओं की ओर से मनस्ताप, दायाद जन विग्रह, हिस्सेदारों से विवाद, मुकदमेबाजी, ये सब करवाता है, परंतु इस समय में भी अकस्मात भूषणम लभेत, अचानक भूषण की प्राप्ति होती है। तो भूषण का अर्थ यहाँ पे क्या है? भूषण का मतलब है आभूषण भी हो सकता है, या फिर पद, पदवी, प्रतिष्ठा, खिताब, कोई उपनाम आदि की प्राप्ति होना, ये भी भूषण का अर्थ है। ठीक है, तो इस प्रकार की स्थितियां निर्मित होती है। सत्ताईसवें श्लोक में महर्षि पराशर कहते हैं कि दाये सात षष्ठ रिस्फे वा रंध्रे वा पाप संयुते हृदरोगो मानहानिश्च विवाद शत्रुपीड़नम। कहते हैं कि यदि दशानाथ से छठे आठवें बारहवें में अगर ऐसा शनि बैठा हो और पाप ग्रह से युक्त हो तो इस शनि की अंतर्दशा में हृदय रोग, मानहानि, विवाद, शत्रुओं की ओर से बहुत ज्यादा कष्ट की प्राप्ति होना संभव है। अट्ठाईसवें श्लोक में महर्षि पराशर कहते हैं कि अन्य देशादि संचारो गुल्मवद व्याधि भाग भवेत कुभोजनम कोद्रवादी जाति दुखाद भयम भवेत। कहते हैं कि अन्य देशों या प्रदेशों में संचार होना अर्थात बिना मतलब का भ्रमण होना, नियमित भ्रमण करना पड़े ऐसी स्थितियां बन जाए, अपनी जाति वाले ही उनके ही वजह से कष्ट भोगना, विपदा का शिकार हो जाना, गुल्म रोग आदि जो है हो जाना, रोगों से पीड़ा होना, कुभोजन अर्थात न खाने योग्य पदार्थ का भक्षण करके जीवित रहना, ऐसी स्थितियां ऐसा शनि बना देता है। द्वितीय द्युननाथे तु ह्यपमृत्युर्भविष्यति कृष्णां गां महिषीं दद्याद्दानेन मारोग्यमादिशेत्। कहते हैं कि यदि दूसरे या सातवें भावेश हो तो अपमृत्यु तक संभव है। इसकी शांति के लिए काली गाय एवं भैंस का दान करना चाहिए। अब शनि के गुरु भगवान शिव कहे जाते हैं, तो शनि की अशुभ दशा चल रही हो तो आप रुद्राभिषेक करवाएं, उससे भी आपको लाभ अवश्य ही होगा। परंतु शनि का रत्न यदि आप धारण करना चाहते हैं तो बहुत ही उच्च श्रेणी का कोई विद्वान मिले तो उसके, क्योंकि आपके ऊपर शनि की दशा या शनि की अंतर्दशा चल रही हो, देखिए रत्नों से हम लाभ ले सकते हैं। कैसे? जैसे मान लो महादशा में कोई ग्रह है और वो महादशा में आपको शुभ फल नहीं दे रहा है, तो अंतर्दशा वाले को देखिए। अगर महादशा वाला ग्रह अगर फेवरेबल न हो या रत्न धारण के योग्य न हो तो अंतर्दशा वाले को देखिए। अंतर्दशा वाला अगर योग्य न हो तो प्रत्यंतर दशा वाले को देखिए। परंतु आप अगर ये सोच करके बैठ जाएंगे कि हमारे जीवन में क्या होगा, शुभ फल नहीं मिल रहा है, ये तो 20 बरस तक इसकी इस ग्रह की दशा चलेगी जो शुभ फल देने वाला नहीं है, तो फिर आपके जीवन में मुश्किल से 60-70 वर्ष की आयु है आज के समय में मनुष्यों की, और उसमें से 20 वर्ष आपका बैठे बैठे निकल जाए, वो भी युवावस्था में कमाने के समय में, तो आपका क्या होगा भाई साहब? आप इस तरह की मानसिकता को बिल्कुल त्याग दीजिए। और अंतर बहुत पहले के ज़माने में जो ज्योतिषी लोग थे हमारे पूर्वज, वो कहते थे कि भाग्य रत्न पहन लो, या बीमार रहता है तो जीवन रत्न पहन लो। साहब वो जमाना गया। अब तो यहाँ प्रतिदिन प्रति क्षण लोगों को सक्सेस लाइफ में चाहिए। तो अगर आपको सक्सेस चाहिए, आप अगर गंभीर हैं अपने लाइफ को लेकर के, तो आप ज्योतिष का सहारा लीजिए और कुशल, किसी कुशल श्रेष्ठ विद्वान ज्योतिषी से कभी भी रत्न धारण के लिए सलाह लीजिए, क्योंकि रत्न जो है वो बिगाड़ता भी बहुत तीव्रता से है। तो आप सोच विचार करके किसी विद्वान ब्राह्मण से संपर्क करें, उससे सलाह लेकर के ही शनि का रत्न धारण करें। वैसे शनि के रत्न धारण हेतु मैंने आपको उपाय बताए हैं कि आप इसको अपने पास नीली को रख करके ट्रायल कीजिए, अगर आपको पॉजिटिविटी फील हो तो आप शनि का रत्न धारण कर सकते हैं। ठीक है, आज का ये प्रसंग पूर्ण हुआ। अब हम अपने कल के प्रसंग में राहु की महादशा में बुध के अंतर्दशा के विषय में चर्चा करेंगे। और आगे आने वाले वीडियोज तथा पीछे के सारे वीडियोज को अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे यूट्यूब के चैनल पे जाएं, YouTube.com/balajijyotishkendra, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने शुद्ध वैदिक ज्योतिष के ज्ञान को निरंतर बढ़ाइए तथा अपने मित्रों में, परिजनों में, सुहृदजनों में शेयर भी कीजिए ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। जय श्रीमन्नारायण।